Savitribai Phule ने वो काम किया जो इस देश में 2000 साल तक कोई महिला नहीं कर पाई। Savitri Bai Phule ने पहली बार भारत में 1 जनवरी 1848 को लड़कियों के लिए, मतलब हमारे यहाँ पे लड़कियों को पढ़ाने की कोई परंपरा नहीं है, खासतौर पे ब्राह्मणवादी व्यवस्था में लड़कियों को पढ़ाने की कोई परंपरा नहीं है, तो उन्होंने महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए पहला School खोला, जो अपने आप में बहुत ही ऐतिहासिक और क्रांतिकारी कदम था। उसके बाद लगातार वो प्रयास करते रहे, ज्योतिबा फूले के साथ जो उनके हस्बैंड थे उनके साथ प्रयास करती रही और 18-19 School उन्होंने खोले। उसके बाद जो है उन्होंने जिनको हम कहते हैं कि एक आदर्श दंपत्ति के रूप में वो दोनों साथी रहे, दोनों लोग रहे। ना सिर्फ उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बल्कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी, जिसको कि बहुजन समाज की एक बड़ी समस्या के रूप में हम देखते हैं कि उन्होंने अस्पतालों की स्थापना की, उन्होंने महिलाओं के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ एक समस्या रही है भारत के अंदर कि विधवाओं को विवाह करने का अधिकार नहीं रहा ब्राह्मणवादी व्यवस्था के अंदर, और कई बार ब्राह्मणवादी पुरुष उनके साथ अत्याचार करते थे, उनका यौन शोषण करते थे, और जिसकी वजह से अभी भी हम लोग देखते हैं कि कई महिलाएं जो हैं वो अनचाहे गर्भ का शिकार हो जाती हैं। तो उस समय पे काशीबाई नाम की एक पंडित काशीबाई राम की एक महिला थी जो अपने इस दुराचार का शिकार थी और अपने आप को ख़त्म करना चाहती थी, सुसाइड करना चाहती थी। उसके बात को ध्यान में रखते हुए कि नहीं, आप मेरे साथ रहिए और मैं आपको प्रश्रय दूंगी, मैं आपको आश्रय दूंगी, और फिर उन्होंने वहाँ पे एक मैटरनिटी होम भी खोला। और फिर मज़े की बात ये कि उन्होंने ना सिर्फ उसका प्रसव कराया बल्कि उस प्रसव के द्वारा जो बच्चा पैदा हुआ, जो यशवंत राव जिनका नाम था, बाद में उसको खुद अपने पुत्र के रूप में, दत्तक पुत्र के रूप में पाला और उसको अपनी विरासत का मालिक बनाया। तो ये जैसे उनकी डेथ की बात है कि हम लोगों को नाइटिंगेल के बारे में पता है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में, लेकिन Savitri Bai Phule के बारे में पता नहीं है कि कई बार पुणे शहर में प्लेग की बीमारी होती थी, तो 90 में हुआ, 93 में हुआ, 93 में लंबे समय तक वो सेवा करती रही जो लोग शिकार लोग थे प्लेग के, और उसमें एक अछूत बच्चे को अपने कंधे पे 10 किलोमीटर तक वो बैठा के लेके गई और हॉस्पिटल में उसका इलाज कराया, जिस वजह से उनको खुद भी ये बीमारी लगी और उनकी मृत्यु हो गई। तो ऐसी महिला जिन्होंने सिर्फ यही नहीं, बाबा जो ज्योतिबा फूले जो हमारे महान सामाजिक परिवर्तन के पितामह जिनको कहा जाता है, उनका जब अंतिम संस्कार हुआ तो उनके अंतिम संस्कार में ब्राह्मणवादी व्यवस्था को धत्ता बताते हुए, ब्राह्मणवादी इतिहास को एक जो उनकी जो परंपरा है उसका निषेध करते हुए उन्होंने उनकी चिता में आग का देने का काम किया। तो ऐसी क्रांतिकारी महिला जिसने भारत में अब से 175 साल पहले ऐसे ऐसे सामाजिक परिवर्तन के कार्य किए, जैसे सत्यशोधक समाज को उन्होंने संभालने का प्रयास किया, कितने अनगिनत कार्य उन्होंने हैं जिनकी, लेकिन क्योंकि यहाँ पे एक विशेष वर्ग ने एक विशेष इतिहास को दबाने का प्रयास किया, इसलिए हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि Savitri Bai Phule हों, चाहे फातिमा शेख हों या रमाबाई हों, ऐसी युगांतरकारी महिलाएं जिन्होंने भारत में सामाजिक परिवर्तन के आंदोलन में अपनी भूमिका निभाई है, हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम उस सच्चे इतिहास को लोगों के सामने लाएं। इसलिए आज हम इसका ये आयोजन कर रहे हैं।
डॉक्टर साहब, ये डॉक्टर राजकुमार जी, जैसे कि हमने ये दिल्ली के अंदर वैसे प्रोग्राम करते हैं, शहरों के अंदर हम प्रोग्राम करते हैं, लेकिन हमारे ग्रामीण क्षेत्र के अंदर हमारी महिलाओं का या जो बहुजन समाज से संबंध रखते हैं, आज भी उनका बहुत बुरा हाल है।
ये बात सही है कि इस आंदोलन की अपनी सीमाएं हैं, इसके संसाधन सीमित हैं और अभी उन लोगों तक ये आंदोलन नहीं पहुंच पाया है जिन लोगों तक पहुंचना चाहिए, या मैं ये कहूँगा जिन लोगों के अंदर ज़्यादा आग है, जिन लोगों के अंदर आंदोलन की ज़्यादा ज़रूरत है, वहाँ तक ये आंदोलन नहीं पहुँच पाया है। क्योंकि हमारे अभी जो पढ़े लिखे साथी हैं जिनके पास चेतना का स्तर थोड़ा सा बढ़ गया है, या तो कई बार वो अपनी मजबूरी की वजह से, कई बार किसी लाभ लालच की वजह से, या कई बार दिग्भ्रमित हो जाने की वजह से गाँवों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। बाबा साहब ने जो कहा था कि हमारे पढ़े लिखे समाज को पे बैक टू सोसाइटी करना चाहिए, उसका जो आज रुतबा है, उसका जो पोजीशन है, उसके पास जो संसाधन है, वो संसाधन उसको इस आंदोलन के परिणाम स्वरूप मिला है। उसकी अपनी योग्यता, क्षमता या कार्य के आधार पर नहीं मिले, बल्कि वो समाज का हिस्सा है, इसलिए उसको शासन प्रशासन में भागीदारी मिली है, उसको नौकरी मिली है, उसको गद्दी मिली है। तो उस पोजीशन का उसको एहतराम करते हुए समाज के लिए अपने पैसे का, अपने समय का, अपने ज्ञान का एक हिस्सा देना चाहिए। अभी ज़्यादा लोग नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए गांव तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। लेकिन मैं इस बात से एग्री नहीं करूंगा कि गांव में ये काम नहीं चल रहा है, गांव में भी ये काम चल रहा है। और गांव के जो हमारे खासतौर पे महिलाएं हैं या गांव के जो गरीब लोग हैं, उनके अंदर पहले से सामाजिक चेतना ज़बरदस्त है, उनका शोषण ज़्यादा है, उनके पास रोज़मर्रा की ज़रूरतें पूरे करने के संसाधन नहीं है, इसलिए वो मजदूरी करते हैं, सुबह शाम खेत में काम करते हैं, तब जाके अपना पेट पालते हैं, इसलिए वो आंदोलन समझ में नहीं आता कई बार। लेकिन आप चाहे महाराष्ट्र में चले जाएँ या उत्तर प्रदेश में चले जाएँ, जो ये गरीब लोग हैं, जैसे बाबा साहब ने जो 18 मार्च 1956 को जो स्टेटमेंट दिया था कि पढ़े लिखे लोग वो काम नहीं कर पा रहे हैं जो करना चाहिए था, इनफैक्ट आगरा के अंदर 18 मार्च को, तो वो गरीबों को देख के ही वो कह रहे थे, क्योंकि उनके सामने नंगे पैर, कम कपड़े पहने हुए, चेहरे पे निराशा के भाव लिए हुए लाखों लोग सामने पड़े खड़े हुए थे उनके।
आगरा के अंदर
तो बाबा साहब को बहुत रोष हुआ, बाबा साहब को बहुत दुख हुआ, आंसू आ गए कि मैं आपके लिए वो काम अभी नहीं कर पाया हूँ जो मुझे करना चाहिए था, पढ़े लिखे लोग नहीं कर पा रहे।
उनकी आंखों में आंसू आ गए थे।
लेकिन ये बात सही है कि आज जो ये बहुजन आंदोलन चल रहा है वो पढ़े लिखे लोगों की वजह से ही चल रहा है। बहुत सारे लोगों को अभी और काम करना है, लेकिन बहुत सारे लोग काम भी कर रहे हैं। पढ़े लिखे लोग, एजुकेटेड एम्प्लॉयज जो है वो काम करने का प्रयास कर रहे हैं, पे बैक टू सोसाइटी देने का प्रयास कर रहे हैं, जिसका व्यापक फलक पर विस्तार होना चाहिए। अभी नहीं हो पा रहा, लेकिन प्रयास में है।